आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं, टाटा ए स्टील स्टॉक के बाठीट को डिस्कस करने का मुख्य कारण यह है कि इस समय देखेंगे कि metal steel का जहां trend देखेंगे metal sector का काफी strong uptrend में है वहीं Tata Steel अभी भी underperform trade करते वे दिख रहा है जिस परकार से इसके peers company काफी बेतर करते वे दिख रही है even GSW Steel जैसे stocks में हमने देखा कि काफी बेतर परफॉर्म रहा even Shell ने भी बेतर परफॉर्म किया वहीं देखेंगे Tata Steel अभी भी downtrend या फिर आप क्या सकते कि consolidated form में trade होते वे दिख रहा है एक news trend हुई कि Tata Steel डमसेटपूर ने announce किया around 317 करोर annual bonus जिसमें की imply around 43,710 implies है और इस समय से stock में trend अभी भी जो consolidated form ही है तो मेरा personally recommendation है कि 112 तक wait करना चाहिए for target of around 130 to 150 एक दूसरा stock जो मैं personally आपको recommend करना चाहूंगा हालांकि stock तो काफी strong update में भड़ चुका है लेकिन देखेंगे तो अभी भी trend काफी bullish दिख रहा है वो है action construction equipment इस stock में अभी भी देखेंगे तो 300 को पर जब तक यह sustain कर रहा है 350 to 380 तक के level दिख सकने with stop loss below 278